अगली GST Council की बैठक 11 तारीख को होने वाली है, 11 जुलाई को ये बैठक होगी। इस बैठक में कौन से मुद्दे चर्चा में होंगे, इनके एजेंडा धीरे धीरे सामने आने लगा है। जैसे कुछ एक खबरें मैं आपको बताऊं तो ये कि पहाड़ी राज्यों में चल रही Manufacturing इकाई को Budget सपोर्ट ज़्यादा दिया जाए, इस पर चर्चा हो सकती है। इसके अलावा मल्टी युटिलिटी गाड़ियों पर GST के अलावा सेस लगाने पर चर्चा संभव है। Online game, Casino, Horse Racing जैसी गतिविधियों पर टैक्स कितना लगाया जाए, इस पर मंत्री समूह बना था, उसने सिफारिश की थी, उस पर सहमति बनती दिख सकती है कि अट्ठाईस फीसद टैक्स लगे, कम लगे, ज़्यादा लगे। सर, और कुछ मुद्दे कौन से हैं जिन पर ये?
सबसे महत्वपूर्ण GST Council की बैठक में जो प्रस्ताव चर्चा के लिए आने वाला, जिसका असर सीधे आप पर और हमारी जेब पर होगा, वो ये वो सिनेमाघरों में मिलने वाले खाने पर पर GST लगाने को लेकर है, जहां पर पाँच परसेंट GST लगाने का प्रस्ताव GST Council के पास विचाराधीन है। सिनेमाघरों में जाने पर जो भी आप कोल्ड ड्रिंक, पॉपकॉर्न या बाकी सामान लेते हैं, उस पर अब टैक्स लगाया जाएगा, ऐसा GST Council इस प्रस्ताव पर विचार कर रही है। वह मान रही है कि एक किस्म के क्लाउड किचन है जो कोई चीज़ बनाकर बेचते हैं और इसलिए इन सिनेमाघरों में, में इस खपत पर भी टैक्स लगना चाहिए। तो सिनेमाघरों में आप टिकट पर तो GST देते ही हैं, लेकिन वहाँ जो आप फूड प्रोडक्ट भी कंज्यूम करेंगे, अंदर से खरीदेंगे, उन पर भी टैक्स लगाया जाएगा। ये एक महत्वपूर्ण प्रस्ताव है जिस पर GST Council की बैठक में चर्चा होगी, यानी एक और खर्चा आपका, टैक्स का एक और बोझ सिनेमा देखते समय या मूवी थिएटर में जाते में फूड कंज्यूम करते समय आपको देना पड़ेगा। इसके अलावा जो दूसरे बड़े बड़े मामले GST Council की बैठक के सामने, उसमें राज्यों में ट्रिब्यूनल बनाने का प्रस्ताव है, क्योंकि GST के विवाद पूरी तरह बढ़ रहे हैं और इसलिए अलग अलग राज्यों में ट्रिब्यूनल्स की स्थापना भी की जाएगी। इस प्रस्ताव पर भी GST Council की बैठक में विचार होगा। बाकी कुछ और प्रस्ताव हैं, हैं ऑटोमोबाइल टैक्सेशन से जुड़े हुए, ऑनलाइन गेमिंग से, जिसके बारे में शुभम ने आपको बता दिया है।
इसके अलावा एक और अपडेट है, अपडेट नया नहीं है लेकिन वहाँ खबर पुरानी है, लेकिन चर्चा GST के दफ्तरों में इस समय सबसे बड़ी यह है कि फर्जी कंपनियां फ्रॉड जो कर रही थी उन पर छापेमारी चल रही है, उन्हें बंद किया जा रहा है। पाँच हज़ार कंपनियों के GST रजिस्ट्रेशन रद्द कर दिए गए हैं। पंद्रह हजार करोड़ की टैक्स चोरी का पता चला है। कुछ कंपनियां टैक्स जमा भी कर रही हैं। यहाँ कुछ नया अपडेट सर?
हाँ, इस मामले में भी GST Council की बैठक में, आ, में रजिस्ट्रेशन के नए आर्किटेक्चर पर, नए ढांचे पर विचार हो सकता है। मनी सेंट्रल में हम आपको बता चुके हैं कि जियो टैगिंग और बायोमेट्रिक आइडेंटिफिकेशन के साथ GST रजिस्ट्रेशन को, को जोड़ा जा रहा है। जियो टैगिंग उन सारी कंपनियों के लिए अनिवार्य की जा रही जा है जो पहले से ही रजिस्टर्ड हैं, और बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन उन कंपनियों के लिए ज़रूरी बना किया जाएगा जिन पर इनपुट टैक्स क्रेडिट की चोरी का शक है या जहां इनपुट टैक्स क्रेडिट में, में किसी तरीके की गफलत हो सकती है। तो ये दोनों प्रस्ताव भी इन फर्जी कंपनियों को के संदर्भ में GST Council की बैठक में चर्चा के लिए आ सकते हैं। और सिनेमाघरों में जो GST लगाए जाने की बात हो रही है, सिनेमाघरों में जो फूड पर GST लगाए जाने की बात हो रही है, उस बारे में आपको बता दें कि ये प्रस्ताव सिनेमाघरों की तरफ से ही रखा गया था। उनका यह कहना था कि उन्हें पाँच परसेंट GST लगाकर उस पर इनपुट टैक्स क्रेडिट दिया जाना चाहिए।